नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M.S SSC NOTES में। दोस्तों, केंद्रीय विद्यालय यानी केवीएस की वैकेंसी के विषय में जो सूचना हमें मिली है, जिसमें लगभग बताया जा रहा है कि 6414 पोस्ट जो है वो प्राइमरी लेवल के लिए आई हुई है, जो एक टेंटेटिव है, यानी बढ़ भी सकती है और कुछ पोस्ट घट भी सकती है, ऐसा हो सकता है। वैसे घटने का चांस नहीं है, बढ़ने का ही चांस है, ठीक है। और जिसका फॉर्म 5 दिसंबर से स्टार्ट हो जाएगा भरना, ठीक है, यानी 5 दिसंबर से आप लोग फॉर्म भर सकते हैं। तो उसके विषय में कुछ इंफॉर्मेशन हम लेके आए हैं जो आप लोग के मन में बहुत ढेर सारे डाउट्स हैं, जैसे कौन-कौन इस फॉर्म भर सकता है, क्या बीएड वाले बच्चे ओवरऑल में सबसे बड़ा इशू ये है इस समय कि जो बीएड वाले बच्चे क्या वह भर सकते हैं या केंद्रीय विद्यालय से भी बाहर जाएंगे, क्या सीन है। और दूसरा कि जो लोग सीटेट पास नहीं है क्या वो दे सकते हैं या नहीं दे सकते हैं, उसके बारे में बात करेंगे। और चौथा जो है कि इसका syllabus क्या हो रहा है या एग्जाम कब हो सकता है, इसके बारे में हम चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले वाले पॉइंट को स्टार्ट करते हैं और उसके पहले आपको दिखा दूं कि ये है notification, जो कि मेरे ख्याल से अब तक आप लोगों ने देख लिया होगा कि लगभग आप टोटल पर 6414 पोस्ट है, ये किसकी है, ये प्राइमरी टीचर की, जिसमें से 5 दिसंबर 26 दिसंबर हमारी शुरुआती और लास्ट डेट है। अब यहाँ पर बात करते हैं कौन-कौन फॉर्म भर सकता है। तो जिसने भी अभी फिलहाल जिसने भी डीएलएड कर रखा है या बीटीसी जिसको रखा है या डिप्लोमा, जो टीचिंग में जो डिप्लोमा होता है 2 साल का, जिसने कर रखा है वो इस फॉर्म को भर सकता है। प्राइमरी टीचर एलिजिबल है वो इस फॉर्म को भर सकता है, बशर्ते उसके पास प्राइमरी का सीटेट पास होना चाहिए, ठीक है, प्राइमरी का सीटेट पास होना चाहिए। तो अब जो लोग पास नहीं है वे घबरा रहे होंगे, तो उनके बारे में भी सुनिएगा, आगे इंफॉर्मेशन देने वाला हूं, ठीक है। आगे देखिए, अगली बात है क्या बीएड वाले पास, देखिए अगर हम जैसे बात करें राजस्थान सरकार, ठीक है, तो वहां पर बीएड कर दिया गया, तो फिर और भी में जिसके लिए विरोध चल रहा है तो उसको लेके सुप्रीम कोर्ट में फैसला आना बाकी है। सुप्रीम कोर्ट में क्या हो रहा है, सुनवाई हो रही है इसके बारे में। तो इस notification में ये प्रॉपर तरीके से लिखा गया है कि बीएड वाले फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन आगे की जो भी कार्रवाई होगी वे सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुसार होगी। अर्थात अगर सुप्रीम कोर्ट का आदेश आ जाता है कि बीएड वाले अगर प्राइमरी के एलिजिबल नहीं है तो फिर वो इस वैकेंसी के लिए रद्द हो जाएंगे, खारिज हो जाएंगे। और अगर सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आ जाता है कि हाँ कि अगर भैया ज्वाइन हो सकते हैं तब वो रहेंगे। या एक चीज और हो सकती है कि अगर सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट आने से पहले पहले सारी भर्ती प्रक्रिया और, और सब कुछ का सभी का मतलब सारी प्रक्रियाएं जब सब कुछ हो जाए, उसके बाद जो भी ज्वाइनिंग वगैरह हो जाए, तब भी कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली होगी, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा, जितने भी बीएड वाले छात्र हैं उनके लिए एक तलवार जो है वो लटकी हुई है उनके गर्दन पे, ठीक है। लेकिन होप नहीं हारना है, अभी भी आप लोग एलिजिबल हैं फिलहाल के लिए और तैयारी करिए पूरे बेस पर। अगली बात, अब यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट है कि जो बच्चे सीटेट नहीं पास हैं वे क्या कर सकते हैं। तो देखिए इस साल यानी जो सीटेट होने वाला है जनवरी में, जो इसका एग्जाम होने वाला होगा, मेरे ख्याल से जो पास नहीं है उन लोगों ने फॉर्म भर दिया होगा सीटेट का। ये मैं अपेक्षा कर सकता हूं आप लोगों से कि पास नहीं है तो फॉर्म भर दिए होंगे। तो फॉर्म भरने के बाद जितने भी बच्चे सीटेट 2022 में अपियरिंग हैं अभी, यानी एग्जाम देना है, उनका लगभग लगभग चांस है कि जो अपेयरिंग सीटेट वाले हैं वो इस फॉर्म को भर सकते हैं, जिसकी लास्ट डेट जब तक 26 दिसंबर बताई गई है, 5 दिसंबर से फॉर्म भरना है। और एग्जाम होने के बाद यानी सीटेट का एग्जाम होने के बाद, फिर इसका एग्जाम होने के बाद जब रिजल्ट वगैरह आए उसके पहले पहले अगर आपका सीटेट का रिजल्ट आ जाता है तो मान्य होगा। अब मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि जब 2018 में जो केवी की वैकेंसी आई थी तो उसमें भी सीटेट अपेयरिंग वाले को लिया गया था, यानी सीटेट जो अपेयरिंग थे उनका फॉर्म भराया गया था, वे सभी फॉर्म भर सकते हैं। तो ज्यादा चीजें 5 तारीख को क्लियर होंगी, जब 5 तारीख को प्रॉपर फॉर्म वाली notification आएगी तो उसमें पूरी चीजें क्लियर हो जाएंगी, क्या अपेयरिंग वाले को इस बार ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं। लेकिन पिछली बार के अनुसार जो सीटेट पास नहीं थे और जो फॉर्म भरे हैं अपेयरिंग में हैं, वे भी फॉर्म भर सकते थे, यानी पिछली बार जिन लोगों ने अपेयरिंग थे वो भी फॉर्म भरे थे, तो उस अनुसार हो सकता हो कि यहाँ भी मौका मिले। खैर जो भी है आपको आगे अपडेट इसमें 5 तारीख को पूरा कंफर्म हो जाएगा, लेकिन जहां तक है कि वो मौका मिलेगा ही मिलेगा। उसके बाद अगर हम syllabus की बात करते हैं कि syllabus क्या हो सकता है, तो अगर जो उत्तर प्रदेश के छात्र हैं वो जो सुपर टेट के बारे में जानते हैं तो लगभग लगभग syllabus जो है वो मिलता जुलता है। अंतर अगर मैं बेसिकली अगर बताने की कोशिश करूं, देखिए नॉर्मली इसमें जैसे संस्कृत उसमें एक सब्जेक्ट आ जाता है, हिंदी, हिंदी मतलब 3 भाषा आ जाती है सुपर टेट में। इसमें ऐसा नहीं, इसमें केवल हिंदी और इंग्लिश 2 भाषाएं हैं आपका। उसके बाद रीजनिंग आ जाता है, कंप्यूटर आ जाता है, कंप्यूटर से रिलेटेड नॉलेज आता है, पेडागॉजी का एक भाग होता है जो बड़ा भाग होता है, उसके बाद जनरल अवेयरनेस यानी जीके हो गया, जीए हो गया और करंट अफेयर्स के पोर्शंस इसमें आते हैं। उसके बाद कुछ सब्जेक्ट के चीजें हो गई, वे सारी चीजें आती हैं, जिसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि कंप्लीट syllabus और कैसे कैसे क्या क्या पढ़ना है उसको लेके मैं एक अलग सा syllabus बना दूंगा उसके लिए। लेकिन फिर भी आप लोग को एक आइडिया हो जाना चाहिए कि इसमें रीजनिंग आती है, जीएस आता है, जीके आता है, आपका पेडागॉजी भी आती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों आती है, ऐसे करके, ठीक है। तो एक नॉर्मल आइडिया आप लोग को मिल जाए। उसके बाद अगर हम बात करें एग्जाम डेट की, जो कि फाइनल एग्जाम कब तक हो सकता है, तो आप ये मान के चलिए कि दिसंबर तक अगर फॉर्म भरा लेते हैं, उसके बाद ये मान के चलिए कि फरवरी फरवरी तक हो सकता हो कि आपको इसकी अपडेट मिल जाए एग्जाम के बारे में, यानी हो सकता हो कि फरवरी तक हो सकता हो एग्जाम करा लें या हो सकता हो मार्च तक आपको चला जाए, लेकिन इससे ज़्यादा मेरे ख्याल से नहीं जाना चाहिए। फरवरी मार्च तक हो सकता हो कि आपको एग्जाम के बारे में पता चल जाए कि इसी महीने में होना है, या तो फरवरी में होना है या तो मार्च में होना है, ठीक है। तो ये थी एक छोटी सी अपडेट आप लोगों के लिए। तो सभी लोग इस वीडियो को लाइक वाइक कर ही दीजिएगा। और हाँ, तैयारी कैसे करें, बहुत बच्चे हैं ना कि तैयारी कैसे करना है, इस चैनल पर M S S C notes पे चैनल पे आपको प्रॉपर क्लासेस भी मिलेंगी, आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह भी मिलेगी। केवी की जो नोट्स है हमारे द्वारा तैयार कराई जा रही है, जो, जो नोट्सेज हैं वो तैयार की जा रही है हमारे द्वारा, जो कोर्सेज हैं वे जल्दी ही जल्दी आपको लॉन्च मिलेगा, हो सकता है कल तक आपको इन्फॉर्मेशन उसके बारे में मिल जाए। उसके लिए आपको यहाँ पर जो नंबर दे रखा है, इस नंबर पे आपको कॉल करके या व्हाट्सएप पर मैसेज करके आप अपना जो भी है इन्फॉर्मेशन डाल दीजिए, क्योंकि जैसे ही अपडेट आता है, हमारा कोई भी नया कोर्स आएगा या नोट्स वगैरह आएगी तो आपको सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे दी जाएगी वहां पे माध्यम से, ठीक है। बाकी कोई भी दिक्कत रही हो तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। कुछ और जानकारी, कुछ और इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो भी बताइएगा। अगर मैंने कुछ गलत बताया है तो उसके बारे में बता दीजिएगा, ठीक है। अगर मुझसे कोई त्रुटि हो तो भी आप बता दीजिएगा। बाकी वीडियो अच्छा लगा है वो तो सभी लोगों तक शेयर करें। बाकी मिलते हैं कल की क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।